नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP ANM स्वास्थ्य कार्यकर्ता ऑनलाइन हाजिरी के लिए 9 अक्टूबर को आदेश आता है और उस आदेश के विरोध में प्रदेशव्यापी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। ब्लॉक वाइज अपने अधीक्षक महोदय को ज्ञापन सौंपा गया है। इधर 11 और 12 अक्टूबर में छुट्टियाँ होने की वजह से अदरवाइज संशोधित आदेश आने की उम्मीद थी और आपका मामला हाईलाइट हो चुका है पूरे प्रदेश स्तर पर, शासन तक, स्वास्थ्य विभाग तक। जितने भी संगठन के लोग हैं, सभी संगठन के लोग एक प्लेटफॉर्म पे तो आ नहीं पाएंगे या आ भी सकते हैं अगर उनकी मंशा हो, जब जहां पर आप सभी के एक सर्वसामान्य हितों की बात हो। लेकिन अगर ऐसा संभव न भी हो तो कम से कम सभी एक मत पर एक विचार रख करके, मिल करके, संगठित होकर के प्रयास करने की आवश्यकता है। अलग अलग बट करके कोशिश करने से फिर कहीं ना कहीं वो सार्थक परिणाम जिसकी हम लोग उम्मीद कर रहे हैं, वो सार्थक परिणाम मिलने की संभावना घटती जाएगी। और ये आदेश पहली बार सिर्फ आपके विभाग में जारी नहीं हुआ है, अभी कुछ समय पहले की बात है, कुछ महीने पहले की बात है, शिक्षा विभाग में बेसिक शिक्षकों के लिए भी इसी प्रकार की व्यवस्था रखते हुए आदेश जारी किया गया था। लेकिन उन लोगों ने, उनके संगठनों ने मिल करके संगठित विरोध किया, अपना काम करते रहे, लेकिन संगठित विरोध जहां तक करना था उन लोगों ने किया। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं, इसमें भयभीत होने की भी आवश्यकता नहीं होती है। लोकतांत्रिक तरीके से अपना विरोध प्रदर्शन करने का भी एक तरीका होता है, उस तरह से मिलकर के प्रयास विरोध करना ही चाहिए। तो उसके बाद आप देखेंगे कि वो आदेश वापस ले लिया गया था। अभी फ़िलहाल में किसी भी विभाग में सभी कर्मचारियों के लिए ऑनलाइन हाजिरी की व्यवस्था नहीं है। सभी कर्मचारियों के लिए हमने यहाँ पर एक लाइन बोला है। तो इसी प्रकार से अब आप लोगों की कार्य संबंधी समस्याओं पर अगर सरकार, स्वास्थ्य विभाग अगर लोग ध्यान नहीं देते हैं, यानी पहले एक बार आप अपने सब सेंटर पे जाएं, हाजिरी दें आप ऑनलाइन, फिर आपको जहाँ पर आपकी ड्यूटी, फिर आप वहाँ पर जाएं, फील्ड में जाएं, यानी जो भी हो, कहीं पर आपका सेशन चल रहा वहाँ पे जाएं, फिर वापस आएँ शाम को, फिर वहाँ पे आप ऑनलाइन हाजिरी दे करके जाएं। इस प्रकार से कितना आप भाग दौड़ करेंगे। और कुछ ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर ना तो सब सेंटर की स्थिति सही है और ना ही इस प्रकार से कार्य कर पाना संभव है। और आप देखेंगे ज़्यादातर जितने भी anm जो फीमेल है, बहनें हैं, उनके साथ में कहीं ना कहीं उनके गार्जियन शादीशुदा है तो उनके पति, उनको भी उनके साथ में उनकी हेल्प की आवश्यकता पड़ती है। अब इसमें चाहे पुरुष कार्यकर्ता हो चाहे महिला कार्यकर्ता हो, पहले के पुरुष कार्यकर्ता भी पहले की लोग कार्यरत हैं, जो नवनियुक्त anm बहनें हैं, चाहे संविदा की anm बहनें हैं, सभी के लिए समस्या होगी। ऑनलाइन हाजिरी की वजह से सभी के लिए समस्या होगी। ब्लॉक वाइज anm बहनों के द्वारा, anm स्वास्थ्य कार्यकर्ता के द्वारा अपने अधीक्षक महोदय को भी ज्ञापन दिया गया, विरोध विरोध अपना दर्शाया गया, जो आदेश आया था 9 अक्टूबर का Online Attendance के लिए। कुछ संगठन के लोगों की स्वास्थ्य विभाग में, परिवार कल्याण में वो लोग लगातार कोशिश कर रहे हैं, बात कर रहे हैं।
फिर वहाँ से उन लोगों के द्वारा शासन स्तर पे बात की जाएगी। शासन स्तर से अनुमति मिलने के बाद फिर संशोधित आदेश आएगा कि यानी कि ऑनलाइन हाजिरी आप सभी को नहीं देना होगा। तो बीच में आप सभी देखेंगे इधर दो से तीन दिन की छुट्टियाँ हो जा रही हैं, यानी कुल मिलाकर के चौदह तारीख तक का वेट करना पड़ सकता है। हालाँकि आदेश तो कभी भी आ सकता है, अगर सरकार चाहे, गवर्नमेंट चाहे तो आदेश तो कभी भी आ सकता है, लेकिन वर्किंग डे के हिसाब से चौदह अक्टूबर तक वेट करना है, प्रतीक्षा करना है। बहुत सारे आप सभी के ग्रुप भी हैं, सभी ग्रुप के जितने भी, चाहे वो एडमिन महोदय हो या फिर जो भी अन्य उसमें मेंबर हो, सभी लोग मिल करके एक समान रूप से कि हमें किस प्रकार से कैसे विरोध करना है, इस आदेश के विरोध में कैसे हम लोगों को अपनी प्लानिंग बनानी है, रणनीति बनानी है और कितना वेट करना चाहिए, कब तक वेट करना चाहिए। अब ऐसा ना हो कि कुछ बहनें या कुछ स्वास्थ्य कार्यकर्ता Online Attendance लगाने लग जाएं, तो इससे फिर क्या होगा कि हमारी मुहिम कमज़ोर होगी। Online Attendance नहीं लगाना है, यही आप सभी का विरोध है। बाकी जो कार्य जहां तक करना उचित रहेगा वो कार्य वहां तक भी आगे करने की कोशिश होगी। उसमें जैसा भी संगठन के सभी लोग एक मत होकर के जो भी निर्णय लिया जाएगा तो उसी अनुसार आप सभी को कार्य करना है। बाकी देखिए, बहुत तरह की वीडियो, बहुत तरह की चीज़ें आप सभी को सुनने को मिल सकती हैं, लेकिन उसमें सभी को एक सही निर्णय ले करके ही आगे बढ़ना है। एक चीज़ यहाँ पर देखिए, जितने भी तरह की फीडिंग करवाई जाती है स्वास्थ्य विभाग के द्वारा आप लोगों के माध्यम से, स्वास्थ्य विभाग की रीढ़ आप लोग हैं और आप लोगों को ही रीढ़ को ही तोड़ने का काम किया जा रहा है। इन सभी जितने भी तरह के अलग अलग फीडिंग होते हैं, यूविन से स्टार्ट करके जितने भी तरह के फीडिंग होते हैं, क्या इसमें कोई एक इंटीग्रेटेड पोर्टल नहीं हो सकता? सिर्फ एक पोर्टल नहीं हो सकता? एक तरह से डाटा ऑपरेटर बना दिया गया है आप लोगों को। अगर इसमें कोई अलग से डाटा ऑपरेटर रखना पड़ता तो उसको कितने कितना वेतन देना पड़ता, हज़ारों की संख्या में नई भर्तियां करनी पड़ती। डाटा ऑपरेटर का कार्य भी आपसे करवाया जाए। अपना वैक्सीनेशन आपको करना ही करना होता है। जो बहनें डिलीवरी पॉइंट पे होती हैं, चलिए ठीक है, वो जो भी ड्यूटी उनकी होती है जिस प्रकार से सबकी नहीं होती है, लेकिन वहाँ पर ठीक है वो। लेकिन अगर थोड़ी सी चूक हो जाए, थोड़ा सा समय से आप विलंब से पहुँचे या किसी भी तरह की कोई भी शिकायत आ जाए तो तुरंत वहाँ पे कहीं सैलरी कट होने लगती है, तो कहीं Attendance चढ़ाया जाता है। इस तरह से नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखिए कुछ मैसेज हम देख रहे थे ग्रुप में भी कि कितने सारे काम आप सभी को करने पड़ते हैं। काम तो हर जगह होता है, हर विभाग में होता है, हर कर्मचारी को काम करना पड़ता है, लेकिन काम भी जो जितना उचित हो उतना ही काम आप सभी को सौंपा जाना चाहिए। ऐसा नहीं कि आपके समकक्ष में ही कोई कर्मचारी है उनके लिए अलग व्यवस्था है, आपके लिए अलग व्यवस्था हो, सारा वर्कलोड आपके ऊपर हो। इसी तरह से सुपरविजन का काम होता है तो आप देखेंगे डब्ल्यू एच ओ के मॉनिटर होते हैं या फिर यूनिसेफ के मॉनिटर होते हैं। ऐसा तो है नहीं कि स्वास्थ्य विभाग डायरेक्टली किसी कर्मचारी की कोई नियुक्ति की हो वही सुपरविजन करे, प्रॉपर एक उसके लिए गाइडलाइंस होना चाहिए। अब इसमें सी एच ओ को लेकर के भी शिकायत आती है, सुपरविजन करने का अधिकार किनको है।
अब वो चाहे पर्यवेक्षक हो, सुपरवाइजर हो, या फिर बीपीएम हो, या फिर एमओआईसी हो, यानी जिनको अथॉरिटी होनी चाहिए। सुपरविजन के नाम पर कितनी सारी मीटिंग के लिए आपको बुला लिया जाता है, इतने बजे की मीटिंग है, आप वेट करते रह जाते हैं, मीटिंग अब होनी है, उसमें जो भी चीज़ें पूछी जाती हैं, कोई एक छोटी सी भी शिकायत अगर मिल गई उनको तो आपकी बात सुनी ना जाए और वहाँ पे तुरंत जो है कार्रवाई के लिए वहाँ पे आगे मैसेज फॉरवर्ड हो जाता है। चलिए, तो कुछ जो चीज़ें हैं जो आप लोगों को कार्य संबंधी समस्याएँ आती हैं, लेकिन एक ही तरह की फीडिंग को कितनी जगह पे अपडेट किया करेंगे आप सभी, ये नहीं होना चाहिए। और आजकल के डिजिटलीकरण के ज़माने में इंटीग्रेटेड पोर्टल विकसित करना सरकार के लिए बहुत आसान है, लेकिन वो चाहते हैं कि सारा काम आप लोग करें। अब इसमें जो रिपोर्ट जिनको बनाना चाहिए, लेकिन बहुत सारे रिपोर्ट भी आप सभी को बनाने पड़ते हैं, फिर वो रिपोर्ट सबमिट भी करने पड़ते हैं, फिर बहुत तरह की जांच के लिए, सर्वे के लिए आप सभी लोग, कभी-कभी तो ऐसा होता है कि आप पूरे दिन भर बिना खाए पिए रह जाते हैं। अभी तो फ़िलहाल में चलिए Online Attendance के विरोध में अभी यहाँ पर हम लोग एक मत होकर के, एक संगठित होकर के विरोध कर रहे हैं, लेकिन आगे आपकी कार्य संबंधी समस्याओं पर भी सरकार को ध्यान देना होगा। सेकंड चीज़ देखिए, डिप्लोमा धारी जितने भी तरह के पद होते हैं, लगभग सभी में कुछ को छोड़ दिया जाए, लगभग सभी में किसी भी विभाग में आप देख लीजिए जहाँ पर बारहवीं से ऊपर लेवल की अर्हता मांगी जाती है, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे कम से कम मिलता है। और पूर्ववर्ती सरकार में आपको अट्ठाईस सौ ग्रेड पे ही मिलता था, लेकिन उनके द्वारा दो हज़ार ग्रेड पे क्यों किया गया? तो कम से कम यहाँ पर ये वेतन विसंगति बंद होनी चाहिए। दूसरी चीज़, जो भी संविदा बहनें हैं वो लोग भी परेशान हैं कि कम से कम हम सभी को एक बेसिक पे तो मिलना चाहिए, उनका भी वेतन बहुत ज़्यादा कम है, ट्रांसफ़र आदि उनके हो नहीं पाते हैं। फिर जो परमानेंट बहनें अभी नवनियुक्त हैं, जैसे ही आपका परीक्षा अवधि समाप्त होता है फिर आप लोगों के लिए भी ट्रांसफ़र आदि के लिए प्रयास किया जाएगा, उसके लिए भी सरकार को विचार करना चाहिए। कुल मिलाकर के देखिए, जब भी एक आप देखेंगे कि संविधान में आर्टिकल भी है कि एक मानवोचित दशा प्रदान करना आप सभी को कार्य के लिए, समान कार्य के लिए समान वेतन देना। अब जो परमानेंट स्वास्थ्य कार्यकर्ता है, पहले के लोग अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर वेतन पाते हैं, अब लोग दो हज़ार ग्रेड पे पर वेतन पाते हैं। संविदा कर्मी है, उनको भी समान कार्य समान वेतन नहीं, हालांकि उनकी नियुक्ति अलग प्रकार की है, लेकिन एक मानवोचित एक दशा कम से कम उनके बारे में विचार करते हुए कि कम से कम उनका एक उचित वेतन उनको भी मिलना चाहिए। एक समस्या देखिए और भी आती है, कुछ राशि जो आप सभी को ईयरली प्राप्त होता है उसमें बहुत सारे पैसे आपको मिले, वो बहुत सारे पैसे नहीं दिए जाते हैं, या फिर छोटे-मोटे काम के लिए भी आप देखेंगे जो कुछ भी पैसे आदि की जो भी कुछ भी समस्याएं होती हैं, क्या इस पर स्वास्थ्य विभाग को पता नहीं है, संज्ञान में नहीं है, या फिर सरकार के संज्ञान में नहीं है? महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता होने की वजह से ऐसा नहीं होना चाहिए कि उसमें जहाँ पर सभी का सहयोग प्राप्त होना चाहिए आप लोगों के लिए।
अब आगे देखिए 16 अक्टूबर को आप लोगों का सेशन रहेगा और उसके पहले पहले उम्मीद है कि 14-15 में आप लोगों के लिए संशोधित आदेश आ जाना चाहिए। आ जाएगा तभी उचित है। आप सभी के लिए हम लोग यही उम्मीद करते हैं कि सरकार द्वारा निर्णय ले लिया जाए, स्वास्थ्य विभाग की तरफ से संशोधित आदेश आ जाए, ऑनलाइन अटेंडेंस को रद्द किया जाता है इस प्रकार से। अब इसमें देखिए कुछ कर्मचारी ही कर्मचारी के विरोध में क्यों होते हैं? आप अपना वेतन देखते हैं, लेकिन आप ये भी तो समझिए कि आप संविदा या आप एनएचएम के कर्मचारी हैं और जो लोग भी परमानेंट है तो उनको उनके अनुसार ही, उनके ग्रेड पे के अनुसार ही उनको तो वेतन कम मिल रहा है, लेकिन जो पहले के उनको जिस प्रकार से उनके अट्ठाईस सौ ग्रेड पे पर वेतन बनते हैं, तो अगर आप चाहेंगे कि आपको भी ज़्यादा वेतन मिले या फिर आप काम करना नहीं चाहेंगे तो आप वहीं देखिए कि संविदा में ही एक तरफ anm जो परमानेंट है और एक तरफ anm जो संविदा कर्मी है, काम दोनों लोग बराबर करते हैं लगभग, लेकिन सैलरी में वेतन में डिफरेंस देखिए आप सभी। तो अपने रिक्रूटमेंट को लेकर के आपको विचार करना चाहिए। अगर सरकार ने अगर आपको परमानेंट नहीं किया है तो आपकी मांग पर उचित विचार किया जाए, उसमें कुछ वेतन भी आप लोगों के बढ़े हैं। अब मान लीजिए वहाँ पर एएमएस पर आप लोग जो भी ऑनलाइन अटेंडेंस फ़ोटो अपलोड करते हैं, अब आप अब आप ये चाहें कि नहीं यहाँ पर anm भी ऐसा ही करें, तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग इस प्रकार से अगर कर्मचारी ही कर्मचारी के विरोध में रहेंगे एक ही विभाग में, तो ये कहीं से भी न्याय संगत नहीं, कहीं से भी उचित नहीं लगता है। Online Attendance नहीं लगाने का निर्णय लिया गया है तो ये कार्य सभी के द्वारा इसमें सपोर्ट किया जाएगा। ऐसा नहीं कोई भी स्वास्थ्य कार्यकर्ता Online Attendance नहीं लगाएंगे किसी भी सब सेंटर से। चौदह अक्टूबर तक का वेट किया जाएगा। चौदह अक्टूबर एज यूजुअल जैसे भी आप सभी की ड्यूटी है, लेकिन उसमें Online Attendance का विरोध किया जाएगा। उसके बाद फिर आगे जैसे भी दिशा निर्देश प्राप्त होंगे प्रदेश स्तर पर सभी के लिए एक समान दिशा निर्देश, तो उसी के अनुसार आगे फिर विरोध करना है, ठीक है। तो आप लोग बिल्कुल परेशान मत होइए। Online Attendance ऐसा नहीं कि केवल आपके विभाग में, पहले भी कुछ विभागों में इसी प्रकार के आदेश आते हैं, लेकिन सभी कर्मचारियों पर लागू नहीं होता है। उनके कार्य करने की स्थिति, दशा, कई सारी चीज़ें देखी जाती हैं। अब मान लीजिए कोई है वो जहाँ पर ड्यूटी करते हैं वहीं पर उनकी ड्यूटी, वहीं पर वो बैठे हैं, एक ऑफिस में है, सारी ड्यूटी उनकी वहीं पर होती है, कहीं उनको फील्ड में जाना नहीं पड़ता। जो भी फील्ड में काम करते हैं उनके लिए Online Attendance की व्यवस्था नहीं होती है फील्ड में ड्यूटी करने वालों के लिए। कहीं आज यहाँ पर सेशन, कल वहाँ पर सेशन, सब सेंटर पे जाएं, तो इस प्रकार से ये चीज़ें पॉसिबल ही नहीं है अगर प्रैक्टिकली भी देखा जाए। अब इसमें ये आदेश कैसे आ गया, किस दबाव की वजह से आदेश आ गया, अब यहाँ पर इस पर बात करना उचित नहीं है, लेकिन ये आदेश जो भी आया है ये आदेश वापस भी लेने पड़ेंगे स्वास्थ्य विभाग को। हम सभी का निवेदन है उनसे, उनको विचार करना होगा, आप सभी की कार्य संबंधी समस्याओं पर ध्यान देना होगा। और केवल यही एक समस्या नहीं है, बहुत तरह की समस्या है, कम से कम और नई समस्या तो ना आप सभी को दी जाए। तो Online Attendance रद्द ही होना चाहिए और उम्मीद है कि चौदह अक्टूबर तक, अधिकतम पंद्रह अक्टूबर तक संशोधित आदेश आ जाना चाहिए ऑनलाइन हाजिरी को रद्द करने के लिए।
वीडियो को आप सभी जितना हो सके प्लीज़ शेयर कर दीजिएगा सभी तक।